इस वीडियो में बात करेंगे CA intermediate May 25 complete detail video होगा। चाहे आप सीए Foundation pass करके इंटरमीडिएट का एग्जाम मई 25 में देना चाहते हो या Direct Entry के थ्रू मई 25 में एग्जाम देना चाहते हो, तो आप लोगों की जानकारी के लिए बता दें CA Intermediate May 25 में रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोग फ्री में बुक ऑर्डर कर सकते हैं, बिना रजिस्ट्रेशन किए हुए फ्री में बुक ऑर्डर नहीं कर सकते हो। जब आप पेमेंट करोगे ना 18,000 का इंटरमीडिएट का रजिस्ट्रेशन फी 18,000 होता है, एक साथ बोथ ग्रुप का होता है। उसके बाद Exam Form फिल करना होता है। Exam Form फिल करते समय आप चाहो तो एक ग्रुप का एग्जाम देना तो एक ग्रुप का Exam Form फिल कर दीजिए, बोथ ग्रुप का देना तो बोथ ग्रुप का Exam Form फिल कर दीजिए। अभी Exam Form ओपन नहीं हुआ है मई 25 का, अप्रोक्स दो मंथ पहले एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होता है। जब एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगा मई 25 का तो Chartered Studies सबसे पहले वीडियो बना करके इन्फॉर्म कर देगा आप लोगों को। देखो मैं मजाक से हटके मैं बात बता रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं और एग्जाम फॉर्म मिस हो जाता है। गलती यही होता है कि चैनल पे वीडियो तो देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे, मुझे पता है आप सब में से ही किसी बच्चे का अटेम्प्ट मिस हो जाएगा एग्जाम फॉर्म के कारण, चाहे एडमिट कार्ड में प्रॉब्लम हो जाए, चाहे एग्जाम फॉर्म गलत तरीके से फिल करते, चाहे रजिस्ट्रेशन ना कर पाए सही समय पे। सबका एक ही सॉल्यूशन है। क्या है सॉल्यूशन? Chartered Studies के यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। अब बात कर लेते हैं, अगर आपको इंटरमीडिएट का एग्जाम मई 25 में देना है तो या तो आप सीए Foundation का एग्जाम ऑलरेडी पास कर चुके हो, then registration कर लीजिए। मई 25 का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। अब डाउट आ सकता है जो बच्चे जून 24 का एग्जाम दे रहे हैं सीए Foundation, तो पहले तो आप जून 24 सीए Foundation का एग्जाम दीजिए, इसके बाद सीए Foundation जून 24 का रिजल्ट आएगा, इसके बाद आप पास करोगे, उसके बाद ही आप मई 25 के लिए Foundation Route से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। I hope कि डाउट क्लियर हो रहा होगा। लेकिन जो बच्चे बहुत पहले ही Foundation pass कर चुके हैं, किसी रीजन से रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाए, तो मई 25 के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, रजिस्ट्रेशन ओपन हो गया। दूसरा है कि आप Direct Entry के थ्रू CA Intermediate May 25 में एग्जाम दे सकते हो, कॉमर्स बैकग्राउंड से या नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से। अगर आपका ग्रेजुएशन कॉमर्स बैकग्राउंड से क्लियर है, 55% मार्क्स है, तो सीधा सीए इंटरमीडिएट का एग्जाम दे सकते हो। नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से 60% मार्क्स चाहिए। ऐसे बच्चे को सीए Foundation pass करने का जरूरत नहीं है, सीधा वो Direct Entry से सीए इंटरमीडिएट में जा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है, क्या है दूसरा ऑप्शन? सीएस का बोथ ग्रुप सीएस एग्जीक्यूटिव क्लियर है या सीएमए इंटरमीडिएट का बोथ ग्रुप क्लियर है, तो आप चाहो तो Direct Entry से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, सीधा सीए इंटरमीडिएट में Foundation देने का जरूरत नहीं है। अब ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा, नहीं तो डाउट आएगा ही आएगा। चाहे आप सीए Foundation pass करके इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर रहे हो या Direct Entry के थ्रू, सबसे पहला काम क्या है? सीए इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन कर लेना। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका काम क्या है? बुक ऑर्डर करना, पढ़ाई करना, एग्जाम देना इंटरमीडिएट का।
और या तो आप अलग अलग करके एक एक करके बोथ ग्रुप क्लियर करो या एक साथ बोथ ग्रुप क्लियर करो। जब आपका बोथ ग्रुप क्लियर हो जाएगा ना, उसके बाद ट्रेनिंग करना होगा पंद्रह पंद्रह दिन का आईटी और ओसी, आईटी ओसी कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद दो साल का प्रैक्टिकल ट्रेनिंग जिसको बोलते हैं आर्टिकलशिप करना होगा। फिर भी एक और डाउट आ सकता है, कुछ बच्चे का डाउट बिना मतलब का आता, ये डाउट आ सकता, पहले तो ऐसा होता था ना, Direct Entry से रजिस्ट्रेशन करने के बाद नाइन मंथ का आर्टिकलशिप करो, आईटीओसी करो, नाइन मंथ का आर्टिकलशिप, इसके बाद एग्जाम में अपीयर करो, पहले होता था, आप सोए हुए थे तब, क्योंकि न्यू कोर्स में न्यू रूल चेंज हो चुका है। मैं सौ वीडियो में ये बात बता चुका हूं, लेकिन फिर भी डाउट आएगा, इसीलिए मैंने बोल दिया सोए हुए थे। अब बात कर लेते हैं, यानी कि हमारा काम क्या है इंटरमीडिएट कोर्स में या तो Foundation pass करके या तो Direct Entry से हमें जैसे मन वैसे रजिस्ट्रेशन करना। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको कुछ नहीं करना, एग्जाम देना के लिए पढ़ाई करना पड़ेगा। जब Exam Form ओपन होगा मई 25 का तो उसको फिल कर दीजिएगा, सारा अपडेट ये चैनल करेगा। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो कि फाइनल ईयर में है, यानी कि एक से लेकर के फोर्थ सेमेस्टर तक का उनके पास अगर सेमेस्टर वाइज कॉलेज है तो रिजल्ट है, और इसके अलावा फिफ्थ सेमेस्टर का एडमिट कार्ड है, एडमिट कार्ड नहीं है आपके पास, देन इस केस में कॉलेज से बोनोफाइड सर्टिफिकेट बनवा लो। अब फिर क्वेश्चन मत पूछना कि बोनोफाइड सर्टिफिकेट कहते किसको है, कॉलेज में जाओ वहां पे बोलो कि हमें बोनोफाइड सर्टिफिकेट चाहिए, कॉलेज वाला प्रोवाइड करता है, तो कॉलेज से बनवा लेना एक से फोर्थ सेमेस्टर तक का रिजल्ट, इसके बाद फिफ्थ सेमेस्टर का एडमिट कार्ड या नहीं तो बोनोफाइड सर्टिफिकेट लगा करके आप चाहो तो प्रोविजनल Direct Entry से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। दूसरा है कि अगर ईयरली कॉलेज है तो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का मार्कशीट और थर्ड ईयर का एडमिट कार्ड, अगर एडमिट कार्ड नहीं है तो बोनोफाइड सर्टिफिकेट। जो चीज ओरिजिनल है तो उसको अटेस्ट करवाने का जरूरत नहीं है, जो ओरिजिनल नहीं है उसको अटेस्ट करवाने का बच्चों जरूरत है कॉलेज प्रिंसिपल से या नहीं तो सीए से। देखो बच्चों ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। सीए इंटरमीडिएट का एग्जाम साल में कितना बार होने वाला है, कान खोल करके सुन लो, तीन बार होने वाला है। कब कब होने वाला है? जनवरी में, मई में और सितंबर में। अभी जो एग्जाम हो रहा है, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं मई 24 का एग्जाम चल रहा है। मई 24 के बाद कौन सा एग्जाम होगा? सितंबर 24 में इंटरमीडिएट का। सितंबर 24 में रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट क्या था? 1 जनवरी 2024। सितंबर 24 के बाद एग्जाम कब होगा? जनवरी 25 में। जनवरी 25 का रजिस्ट्रेशन करने का, चाहे Foundation Route हो या Direct Entry रूट हो, रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट क्या था? 1 मई 2024, क्योंकि 1 मई 2024 जा चुका है, यानी कि जनवरी 25 का रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुका है, 2 मई से स्टार्ट हो चुका है CA Intermediate May 25 का रजिस्ट्रेशन। अब डाउट आना ही नहीं चाहिए, क्या कोई ऑप्शन है अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए तो जनवरी 25 में दे सकते? कोई ऑप्शन नहीं है, कोई ऑप्शन नहीं है, यानी कि नहीं है। क्योंकि बच्चों मैं इस चीज पे जोर लगाता हूं क्योंकि आप ही लोग में से पूछते क्या रीजनल ब्रांच पे जा करके, क्या मेल मैसेज करके कोई ऑप्शन मिल जाएगा? नहीं बच्चों, नहीं मिलेगा। और हाँ, 2 मई से स्टार्ट हो चुका है मई 25 का रजिस्ट्रेशन, चाहे आप Foundation Route पास करके रजिस्ट्रेशन कर रहे हो या Direct Entry से। लास्ट डेट क्या हो सकता है? 1 सितंबर।
2024। ध्यान से बातें को सुन लेना, नहीं तो ये भी डेट चला जाएगा, फिर आप पूछते रह जाओगे। 1 सितंबर 2024 CA Intermediate May 25 का रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट होगा। फिर एक नया डाउट आ सकता है, अभी जो सीए Foundation जून 24 में एग्जाम दे रहे हैं वो भी बच्चे डाउट पूछेंगे, अभी आपका जून 24 का एग्जाम हुआ है, नहीं ना हुआ, रिजल्ट आया है, नहीं ना आया, then आपको, मुझे पता है कि आपका अटेम्प्ट मई 25 पड़ेगा, लेकिन आपको डाउट ही नहीं आना चाहिए कब रजिस्ट्रेशन करें। भाई मेरे Foundation pass करके तो दिखा, यानी कि आपका सीए Foundation pass होना चाहिए। तो कब? रिजल्ट के बाद आपके पास ऑप्शन रहेगा। लास्ट डेट क्या है? 1 सितंबर 2024, यानी कि कम से कम जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा 20 से 25 दिन का समय रहेगा। 1 सितंबर के बाद रिजल्ट नहीं डिक्लेयर होगा, जून 24 का जल्दी रिजल्ट डिक्लेयर होगा, बहुत पहले रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। Then आप पास कर जाओगे तो इंटरमीडिएट कोर्स के लिए मई 25 के लिए आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब जान लेते हैं कैसे आप लोग सिलेबस डाउनलोड करोगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर आना, ऊपर में न्यू स्कीम शो करेगा, जैसे ही न्यू स्कीम पे शो करेगा इसके बाद सिलेबस का ऑप्शन आएगा, आई ए आई लिख करके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना, ऊपर में न्यू स्कीम है training education and training show करेगा, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे सिलेबस शो कर रहा है, उस पर क्लिक करना है। इंटरमीडिएट पे क्लिक करके आप लोग इंटरमीडिएट का सिलेबस, फाइनल पे क्लिक करके फाइनल का सिलेबस, Foundation पे क्लिक करके सीए Foundation का सिलेबस। कोई रॉकेट साइंस तो मुझे नहीं लगता है कि सिलेबस डाउनलोड करने में रॉकेट साइंस लग रहा है। बच्चों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते रहिए, क्योंकि आपका सारा डाउट को क्लियर कर देंगे, रिलैक्स होकर के पढ़ पाओ। इसके बाद आप स्टडी मैट, स्टडी मैट कैसे डाउनलोड करो, न्यू स्कीम पे क्लिक करना है, स्टडी मटेरियल पे क्लिक करना है, इंटरमीडिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, इंटरमीडिएट न्यू कोर्स का स्टडी मैट यहीं से डाउनलोड कर सकते हो। एक और चीज मैं क्लियर कर देता हूं, अगर आप लोग ऑलरेडी Direct Entry से या सीए Foundation pass करके इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन कर चुके हो, दोबारा से आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना। अभी जो बच्चे मई 24 में इंटरमीडिएट का एग्जाम दे रहे हैं, खुदा ना खास्ते हो अगर वो फेल कर जाते हैं तो सितंबर 24 में एग्जाम देने के लिए सिर्फ और सिर्फ Exam Form फिल करना होगा। सितंबर 24 का ही जो बच्चे एग्जाम देंगे और सितंबर 24 में भी पास नहीं करेंगे तो उनको जनवरी 25 में दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ जनवरी 25 का जब Exam Form ओपन होगा उसको फिल करके एग्जाम देंगे। जो बच्चे जनवरी 25 में भी फेल कर जाएंगे फिर से रजिस्ट्रेशन नहीं करना होता। मई 25 का जब Exam Form ओपन होगा सीए इंटरमीडिएट का, उसका Exam Form फिल करके एग्जाम में अपीयर करेंगे। मेरे हिसाब से डाउट क्लियर हो रहा होगा। यानी कि इतना बताने का मतलब सिंपल एंड शॉर्ट लैंग्वेज, पूरे जीवन काल में सुनते रहो ध्यान से, पूरे जीवन काल में सीए Foundation हो, इंटरमीडिएट या फाइनल हो, एक बार ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। इसके बाद कभी भी आप कितना बार भी फेल करो, फेल करने के बाद सिर्फ और सिर्फ Exam Form फिल करना होता है। सीए Foundation कोर्स का वैलिडिटी 4 या 5 साल होगा, इंटरमीडिएट कोर्स का वैलिडिटी 10 साल होगा। 10 साल के अंदर में आप Exam Form फिल करके एग्जाम देते रहो। एक बार फिर से बोल रहे हैं, CA Intermediate May 25 का रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट 1 सितंबर 2024 है। वैसे अभी डेट आया नहीं है, जब डेट आएगा कि क्या है लास्ट डेट ये सब बता देगा, जो मैं वीडियो में बता रहा हूं वही डेट होना चाहिए।
बाकी चैनल के साथ बने रहो, कोई भी चीज चेंजेस अपडेट आएगा तो Chartered Studies फिर से अपडेट कर देगा। साथ में मई 25 Exam Form फिल करने में बच्चे मिस्टेक करते हैं, वो गलती आप मत करना। वैसे Direct Entry से कैसे रजिस्ट्रेशन करना और Foundation Route से कैसे रजिस्ट्रेशन करना, इंटरमीडिएट कोर्स वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक और बात, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस ऐसा नहीं कि कुछ चेंज हो गया, सब कुछ सेम है। Direct Entry का वीडियो पे क्लिक करो, अगर Direct Entry से रजिस्ट्रेशन करना, सिर्फ और सिर्फ डेट मैटर करता, कौन से डेट के बाद कर रहे हो, कौन से डेट से पहले कर रहे हो, वही आपका अटेम्प्ट। अभी कुछ भी कर लो, रजिस्ट्रेशन करोगे आज के डेट में या 1 सितंबर 2024 तक, then आपका अटेम्प्ट मई 25 ही पड़ेगा सीए इंटरमीडिएट का। Simple and short. बाकी मई 25 रिलेटेड सारा अपडेट इस चैनल पे मिल जाएगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।